DRDO CEPTAM-10 Reasoning में आपके कौन कौन से टॉपिक के क्वेश्चंस आएंगे। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने क्वेरी किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं आपको बेसिक बेसिक आपको टॉपिक्स मैं आपको बताऊंगा जो आप एक बार अच्छे से उनको पढ़ लेना, क्योंकि Reasoning सबको अच्छे से आती है। एसएससी वगैरह की Reasoning तो बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेते हो, लेकिन बैंक्स की जो Reasoning होती है वो कहीं ना कहीं थोड़ा टफ रहती है। तो यहाँ पे जो आपका Reasoning से रिलेटेड आपका सेक्शन रहेगा उसमें क्वेश्चन जो है वो आपके एसएससी लेवल से थोड़ा सा ऊपर आप सभी के रहने वाले हैं, ठीक है। अब कौन कौन से टॉपिक्स आप सभी को पढ़ने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला टॉपिक है आपका डायरेक्शन सेंस का, ठीक है, ये आप अच्छे से पढ़ ले जाइएगा। दूसरा आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपका सीटिंग अरेंजमेंट है, क्योंकि सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन आपके टाइम कंज्यूमिंग रहते हैं और कहीं ना कहीं कुछ लोग कर भी नहीं पाते। तो सीटिंग अरेंजमेंट आपका हो सकता है कि आपका पैरेलल लाइन में आपका दिया जाए, या हो सकता है सर्कुलर आपको सर्कल में आपको दिया जाए, ठीक है, या हो सकता है रेक्टेंगल टेबल के चारों ओर अगर बैठे हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। तो वो आप अच्छे से उसकी प्रैक्टिस कर लेना। साथ ही आपका ब्लड रिलेशन आपका हो गया, फिर ऑर्डर एंड रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। फिर आपका सलोंग से आपसे क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे जा सकते हैं, इनइक्वलिटी से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा लॉजिकल Reasoning आपका हो गया, ठीक है, कई बार इमेज से रिलेटेड वाटर इमेज आपका हो गया, मिरर रिफ्लेक्शन आपका हो गया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके पूछे जा सकते हैं। फिर आपका स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से रिलेटेड भी क्वेश्चन आप सभी के आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन भी कहीं ना कहीं आपका टॉपिक ऐसा है जहाँ पे स्टूडेंट जो है वो कहीं ना कहीं गलती करते हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखना कि किसी भी एग्जाम में जहाँ पर आपके कम क्वेश्चन आ रहे हैं, क्योंकि 75 क्वेश्चन यहाँ पे आपके आ रहे हैं और चार सब्जेक्ट हैं, जहाँ पे कम क्वेश्चन आ रहे हैं वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन रखे जाते हैं जो स्टूडेंट अक्सर गलत करते हैं। कुछ इजी रहेंगे लेकिन उनमें से तीन से चार क्वेश्चन इस टॉपिक पे भी आपके रहते हैं, ध्यान रखें। तो ये जो मैं आपको टॉपिक्स मैंने आपको बताया, जैसा सीटिंग अरेंजमेंट हो गया, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन हो गया, डायरेक्शन सेंस आपका हो गया, ठीक है, इसके अलावा आपका ऑर्डर एंड रैंकिंग, ये जो चार टॉपिक्स हैं ये आपके टाइम कंज्यूमिंग है, इसमें आप कंफ्यूज भी होगे, ठीक है। तो ये अच्छे से आप कर लो, क्योंकि हर एग्जाम में आपने अगर दिया होगा तो आपने Reasoning में ये जो टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपने गलत किए होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी मत हो। तो बाकी सेफ स्कोर वगैरह का वीडियो मैंने बना दिया है, तो जो भी चीज़ें रहेंगी आपको मैं बताता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन ऑन पे कर देना। बाकी इंस्टाग्राम पर SarkariNaukriValeBaba टाइप करके कोई भी क्वेरी आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो, ओके।